Hello friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज नूडल्स सूप। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर आपको बताते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में दो बड़े चम्मच Cooking oil डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें एक चम्मच हम अदरक और लहसुन को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे। फिर हम एक प्याज को पतले टुकड़ों में काट कर डालेंगे और इन सबको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ी देर फ्राई करने के बाद कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे इसमें। तो ये मैंने कुछ गाजर लिए हैं, मटर लिए हैं और शिमला मिर्च लिए हैं। इन सबको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे सॉफ्ट होने तक। अब हम थोड़ा सा बंद गोभी भी पतले टुकड़ों में काट कर डाल देंगे और ये जल्दी पक जाते हैं, इसीलिए मैंने इसे लास्ट में डाला है। फिर इन सबको हल्का सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा फ्राई करके फिर हम इसमें Tomato pure एक कप के करीब डाल देंगे और इन सबको अच्छे से इसमें मिला देंगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें एक चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और ये मैंने एक पैकेट Chowmin masala डाला है चिंग्स का। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। वैसे ये ऑप्शनल है, आप इसमें मैगी मसाला या कोई और मसाले भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें एक चम्मच के करीब चिली सॉस डालेंगे और इन सबको अच्छे से चला लेंगे। अच्छे से चलाने के बाद अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी हम इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। तो ये मैंने दो गिलास के करीब पानी डाला है। फिर इसमें उबाल आने देंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे और फिर जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा इसमें नूडल्स डाल देंगे। तो नूडल्स मैंने तीन पैकेट के करीब डाला है, आप चाहे तो इसमें एक पैकेट भी डाल सकते हैं। और फिर इसे ढककर इसको बॉईल कर लेंगे। तो पाँच मिनट के लिए हमने इसे ढककर पका लिया है और ये नूडल्स हमारे अच्छे से पक गए हैं। तो ये हमारा वेज नूडल्स सूप बनकर तैयार है। ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे एक बॉल में सर्व करेंगे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.